कोरोना को लेकर आज खुशी का दिन है जब हम कोरोना से लगातार पिछले एक डेड़ साल से लड़ रहे हैं उस बीच आज वो समय आ गया है वैतिहासिक दिन आ गया है जब कोरोना टीका करण अभ्यान होगा और कोरोना को मात असल माईनों में भारत दे देगा आत्म निर्ब अधियान मंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के साथ ही इसका आगाज हुआ लेकि दिन सब के बेच उत्रा खंड के मुखे मंत्री त्रिवेन सिंग्रावत क्या कुछ कह रहे हैं सबसे पहले वो सुनेंगे कि मीडिया ने इस अधियान में जो जागरण में सयोग किया क्योंकि किसी भी समस्या और जब सक्रमन जैसी महामारी हो उसमें जागरण बहुत जरूरी है जन जागरण बहुत जरूरी है अवेर्नेस बहुत जरूरी है उसमें जो आप लोगों ने घुमका निभाई उसके लिए मैं आपका धन्यबाद करता हूं दूसरी बात जो डॉक्टर्स और हेल्थ केर वर्कर क्योंकि मैं स्वयम अस्पताल में रहा हूं मैंने देखा है और अन्भो किया वहां पर डॉक्टर्स के साथ नर्सेच के साथ वर्डवाई के साथ और वहां पर जो भोजन पर उसने का काम करते हैं यानिकि एटू जेट जितने मैंने वहां पर अस्पताल के अंदर जो अन्भो किया और जो मैंने बाचीत हुई जो भूमी का हमारे डॉक्टर्स ने निभाई मैं कई बार मैंने कहा कि हमारे मुस्लिन समाज में रोजा होता है एक महने का होता है हमारे डॉक्टर्स ऐसे जिनको 9-10-10 मेंना हो गया वो एक बार सुबह पानी पी लेते हैं इतना पानी पीते हैं कि उनको 8 घंटे तक पर पानी की जरुतन मैसूस हो उनको कहीं बाहर वास्टरूम की जरुतन हो कई लोग ऐसे थे जिन्होंने डाइपर पहन करके और और आटाग घंटर कई बार उससे अधिक भी अस्पतालों में अपनी सेमाएं परति दिन दी हैं उनके परति सबसे पहले में नमन करना चाहूंगा और इस महामारी में आज बेस बचा है तो उन वोरियर्स की वज़े से बचा है जिन्होंने अपनी जान जोकी में डाल करके रि पर खेल करके किया निश्चित रूप से उनका हम बिल्कुल उनके उनको जितना आधर दे सके जितना सम्मान दे सके अने एक डॉक्टर्स ऐसे हैं अने एक हमारी हेल्थ वरकर ऐसे हैं कि उन्होंने सहाधत दी है उनके भी प्रत्वी हमारी भी सधान जली है उनको आधरान जली है तुसी बात में आप उत्तरा खंड के बिसे में कहना चाहूंगा कि राज्य में कुल 33 सेसन इसके स्टार्ट हुए है पचास हजार हमारे हेल्थ वरकर हैं पहले फेज में जो हमको एक लाग तेरा हजार वैक्षिन मिली हैं हम उन पचास हजार लोगों का टीका करण करेंगे सेकंड फेज में जो हमारे 50 प्लस जो लोग हैं उनको लिया जाएगा जो को मॉर्बिड है उनको लिया जाएगा थर्ड फेज में इस तरीके से इसका चरणबद्ध तरीके से इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाए जाएगा मैं प्रदेश वासियों से कहना चाहता हूँ कि हम जो कोविड के लिए जो बिहेवियर चाहिए उसका अभी हमको पालन करते रहना है उसका अभी हमको पालन करते रहना है चाहे मास्क हो चाहे हाथ बार बार हाथ धोने का हो दिस्टेंसिंग का हो जिसको हमको तब भी पूरी तरह पालन करना है चिनका टीका करन हो रहा है क्योंकि जो एंटी बॉडी जो डिवलफ होंगी जो रोज परती रोदफ जो छमता हमारे अंदर आएगी वो टीका लगाने के तुरंत बाद नहीं आएगी जिसमें हमको 22 दिन तक और हमको इंतजारी करनी है 22 दिन फोर्टी टू डेज 28 जिन में सेकिंड टीका लगेगा उसके बाद 14 दिन बाद 2 सब्ता के बाद एंटी बॉडी डिवलफ होंगी यह ऐसा हमारे वैग्यानिकों ने तमाम परिक्षडों के उपरां यह उन्होंने हमको बताया है और इसलिए ठीका करन के बाद भी देड़ मेहना हमको तमाम तरह की जो कोबिड के अनुसार जो हमारा व्योहार चाहिए वो हमको करते रहना है हुआ मैं अंत में सबके मंगल की कामना करता हूँ सबके सुक की कामना करता हूं सरकास जोढ़ाना है देखिए देखिए भारत में जो वैक्शिन तयार किया गया है ऐसा एक भी एक्जामपल जितने क्योंकि थ्री पेज स्ट्राइल होता है तो तीन चरोड़ों में जो प्रेक्षण हुआ है कोई भी ऐसा केस भारत में नहीं आया और इसलिए हमको अपने वैज्ञानिकों पर जो पुछे सग्या है उनकी राई पर चलना चाहिए एसा नहीं चलेगा कि हम थीका भाजबा का टीका नहीं लगाएंगे यह नहीं चलेगा कि हमारी वैग्ज्ञानिकों की जो राय है उसके अंसार हमको काम करना चाहिए वहमकों अपने वैज्णिक विश्वास रगनाचिए ज अजिक नान मकर्शक्रांटी का हुआ है एक तरह से हमारे एक तरह से प्रायल था हो बहुत अच्छे तरीके से हुआ है तमाम है चैनल्स के माध्यम से और जो हमारे मीडिया के माध्यम कुम्ब बहुत से काम करने के लिए कम है और बहुत बहुत करने के कारण इस सक्रमन की जो क्रोना वाइरिस है उसके बाप्जूत जो तैयारे हम लोग कर रहे हैं उनको बहुत बहतरीन तरीके समसंपन करेंगे यह बिस्वा दिलाता हुआ देखे आज तो तमाम जो अपराद हो रहे हैं अब जो परमपरागत जो अपराद करने के तरीके थे उन में बदला हो रहा है आज टेक्निलोजी का यूग है इसलिए अपरादी भी टेक्निक के मादधम से अज अपराद की जो उनकी तरीका है वो बदला हो आया है तो उसके लिए में अपनी साइबर टीम को मजबूत कर देखे अभी अभी हमारी प्रात्मिक्ता दिकास है चेहरा कंग्रेश का कौन होगा नहीं होगा या कब बेनकाब होगा ये समय आने पर बता है त्रिवेंसिंग रावत को आप सुन रहे थे कोरोना को देखते हुए जो वैक्सिनेशन की तयारियां की गई हैं दून अस्पताल में निदेख्शन करने के लिए खुद मुख्यमंतरी त्रिवेंसिंग रावत वहाँ पर पहुँचे हैं और इन सब के बीच उन्होंने धनेवाद दिया उन सबी लोगों का उन स्वास्तकरिमी का जिनोंने बिना इस बात की चिंता किये कि क्या इस्तिती उत्पन हो रही है वो गंटे काम करते रहे और उसके साथ साथ आज का दिन किस तरीके से थी हासी के और वो भी खासतोर पर तब जब कोरोनों का नया स्ट्रेइन भी पूरे विश्व में कहर बन करके उभर राय उससे भी लड़ने में किस तरीके से सफल हो रहे हैं उस बारे में भी बात करते